खुल लो आख दो अख चैनल सिराश्ट्रिक दीशडी अज अच्छा ने जा रहें इंटरनाशनल पाइनसी जो टैपिक आज कवर करने वाले यह टीवाइब आज जो टापिक करने जा रहा है इसका नाम है डीवाइब के अंदर इंट्रड़क्शन टू एक्षेंज रिट अव टीवाइब की बाद करोंगा दो फोरेक्स अरत्माइब अठिक उनिट फोर्म है दोनों में चीजे सेम है सिमिलर काइन के मैं जो सम्झ करवा रहा है यह रिषभ पप्लिकेशन से कर वहाँ है आप इतल रेफर करो आप वनन रेफर करो जो भी बूख आपको रेफर करने आप रेफर करो तकलित कुछ भी ने कंसेप्स अपमें रहें तो सबसे पहला बात कर रहा है foreign exchange rate की इसमें exchange rate में होगा क्या exchange rate का मन्दम नॉर्मली अभी जैसे आपने कोई वीडियो डियोटुब पर डाग दिया तो जो पैसा आपको आ रहा है वो बाहर की country से आ रहा है जो आता है dollars में तो आपको यह मार मुना चीए कि एक डॉलर का इंडिया में कितना पैसा है रुपीज में कितना मिलेगा यसी चीज़ को आपको समझना है इसी को हम लोग exchange rate या फ्यरेक्स arithmetic कहते हैं okay first we will understand the numerical based on direct and indirect rate second part हम कवर करेंगे वो है cross currency rate तीसरा part जो हम कवर करने वाले वो spread and spread percentage समझ में आ रहे हैं किया क्या क्या पैवर करने वाले सबसे पहले था जम्दों कवर करने वाले तो direct and indirect rate second cover करेंगे cross currency rate and third cover करने वाले spread and spread percentage very important lesson जाने का आपको में है very important lesson very important lesson and very important lesson BMS की rate और basket चाहिए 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 देखते डाइरेक इंडाइरेक रेट क्या हो यहां पे कुछ रेट लिखा रहे है USD INR 68.1610 slash 68.1615 यह ए नहीं है पस अपको एर्र हो गया है तो यहां तो है USD INR what is USD INR तो आपको rate दिया गया USD INR के form में तो आप देखो पहले USD लिखा है और दूसरा INR लिखा है तो जो first rate होता है जो first currency होता है उससे हम कहते है foreign currency यहां तो base नहीं है USD is the first currency first currency क्या है USD तो USD को हम लोग कहते है base तो लिंद ब्लाइंग में आएगा द्रान में रखना first currency is always called as base currency and it is always in simple language called as foreign currency मतलब मुझे foreign currency का value दिया हो इंडियन रुपीज में है the second currency is INR इसे अंदक INR को क्या कहते है variable base currency या तो variable currency which is also known as home currency of domestic currency normally USD, INR हम अभी जब भी question में INR आ गया न यह समझने गा INR is home currency और पहला currency हमेशा foreign होता है और दूसरा currency हमेशा home currency पहला foreign और दूसरा home currency जब question में यूएजड जूबी पी दे दिया अला कंट्री आ गया तो उस case में आपको समझना पड़ेगा INR में हमेशा INR home currency ही रहने वाला 99.9% case में INR अगर question में मतलब home currency मतलब variable currency second ही रहेगा 99.9% case है 1% chances है INR first आ जाए तो वह foreign बग जाएगा 99.9% हमारे लिए INR is always one currency इंडिया में रहते INR home currency अब यहां पर मैंने आपको बता है first currency हो second currency की बारे first currency का जो first value होता है जो first value होता है 68.1610 इसे आप bid rate भी कहते है bid मतलब buy परना तो buying rate होता है हमको कितने में buy करना चाहिए हमको बाहार का currency कितने में buy करना चाहिए तो buying rate या तो इसे bid rate भी कहते है 68.1610 जो first value है इससे आप कहते हो ask rate या तो selling rate यह जो terms में use कर रहा हो important रहेगा spread percentage cross currency इन सब चीज में bid ask ऐसा language use किया जाएगा find the bid value find the ask value bid value मतलब buying rate find करो ask मतलब selling rate जो second rate होता है उसे आप selling rate कहते हो जो first rate होता है इसके लिए बता simple रहाशा में चीए conclusion पूरा लिख्या रखा है USD, INR आपको दिया USD कौन सा currency है base currency इसे हम दो क्या कहते है foreign currency INR को हम दो क्या कहते है variable currency मतलब home currency bid rate इसे buying rate कहते है second rate है उसे ask rate उसको selling rate पूरा conclusion इसके चीक है point to remember point to remember exchange rate is normally return up to 4 decimal जब भी आप exchange rate लिखोगे find करोगे future में तो कितने decimal तक लिखना है 4 decimal point के बाद 4 values लिखने है और जो पाच हुआ value होगा the fourth decimal is round that based on the fifth decimal मतलब वगद पाच हुआ value में रहा पाच या पाच से बड़ा है उसका एक value हम fourth में क्या करेंगे add कर देंगे basic max का जो rule है वही point clear हो गया first part clear start करते how to find direct and indirect rate अभी मैंने language explain किया आप आप ऐसा दिया जाए तो जो पहला currency है उसे हम लोग base currency गोलते है दूसरा currency है उसे हम लोग variable currency कहते है base currency का नाम foreign currency है variable currency का नाम form currency पहला value होता है bid value दूसरा value होता है यह मैंने safe knowledge दिया अब हम direct और indirect के बारे में start करने वाले हमसरे direct rate direct rate का मतलब होता है जब foreign currency एक रुपय का value express करेगा एक रुपय का value मतलब एक डॉलर का value when foreign currency is expressed in one unit it is said to be direct rate for us for home currency जब foreign का एक डॉलर का भाव मेरे इंडियन डिपीस में मालूम है मतलब for example कि US का एक डॉलर का rate 80 रुपया है तो अगर 80 रुपया दिया है किसका एक डॉलर करें एक मेरे लिए foreign currency होगा एक foreign currency express किस में किया है one unit में किया है तो इसे लिए हमारे लिए वो कोट क्या बन जाएगा example के लिए USD INR 68.163 USD INR यहां पे one USD का rate दिया है इंडियन डुपीस में इंडियन में खरीदने का हाँ पीछने का हाँ जब foreign currency एक डॉलर में express होगा तो इंडिया के लिए वो डायरेक्ट होट होगा इंडिया के लिए डायरेक्ट होगा बात समझा क्योंकि मुझे मालू है कि मेरे एक रुपे का मेरे इंडिया में कितना value मुझे डायरेक्ट ली मालू है इसलिए मेरे लिए वो क्या बन जाएगा लेकिन वह ही जोगी है USD is foreign currency INR is home currency foreign currency is expressed in one unit and it is a direct quote for India इंडिया के लिए अब मैं बात करूँगा indirect quote के लिए when home currency is expressed in one unit जब इंडिया का value एक रुपे का value बाहर के rate के dollar में दिया हुआ मतलब for example इंडिया का एक रुपे नहीं चलता इंडिया का 100 रुपे चलता इंडिया बाहर की country में 1 dollar बन इंडिया में 1 dollar नहीं 100 रुपे का value हो तो इंडिया के लिए it is not 1 it is always 100 लिखा जाता है 1 and it is expressed as 100 रुपे तो 100 रुपे का बाहर की country में कितना value होना मेरे 1 रुपे का value मतलब मेरे 100 रुपे का value बाहर की country में कितना होगा तो मेरे लिए वो क्या बन जागा indirect quote 1 INR AD is 0.0 AD भाद में लिखा हुआ first currency INR हुआ first currency मतलब foreign currency AD क्या हो गया home currency इंडिया थे home होता है तो यह तो रिगस उल्टा चल गया उल्टे अपन क्या कहते इंडिया अगर अब भी नहीं समझा तो समझ करवाँगा तो और easily समझ में आ जाएगा खली जान में रखना जब इंडियन रुपीज एक रुपय का value दूसरे country की इसमें express क्या गया है तो इंडिया के लिए वो क्या है indirect AD के लिए क्या है direct क्यूंकि इसमें तो foreign country होगा नहीं समझ में आ रहा है होता है तो variable country के लिए वो क्या तम जाता है direct बराबर अब इस case में AD बहारवला country है और INR इंडियन country है तो मैं अगर AED के बारे में बात करूए यह US की country है आप हम दुबई जाते हो ना तो दुबई का दिरम की value तो दिरम के लिए UA के लिए यह home currency है और UAE के लिए यह क्या बन जाएगा foreign currency जब foreign currency एक में express होगा तो इसके लिए वो क्या बन जाएगा direct quote और मेरे लिए क्या बन जाएगा indirect समझ में आ रहा है इसके point of view से लेकिन इंडिया के point of view से वो क्या है बैठा दिमाग में आपको यह logic समझना topic खता हम हो जाए यह logic समझना topic is dead यहाँ पर INR is expressed in one view therefore it is an indirect quote for India but direct quote for AED clear? सम्स करते तो समझ में आये जाएगा question में बुला है identify the names of respective countries अगर समझ में आ तो identify करेंगे यह तो कुछी जरवत हो नहीं है which identify the names of respective country where the following is direct quote कौन से country के लिए वो direct quote है वो find करना है for each find indirect quote अगर उस country के लिए वो direct है तो उसका indirect भी find करके बता है ठीक है simple भाशा very simple भाशा and very simple भाशा यह है किसी भी चीज़का उटा करना है तो one upon कर देनेगा for example direct है तो answer आएगा direct है तो answer आजाएगा यहाँ पर one upon indirect अगर indirect है तो one upon direct वैसे ही bid है तो one upon ask ask है तो one upon जब भी reverse psychology है bid मालू में तो ask मिल जाएगा ask मालू को तो भीक्तारी reverse करके और इसमाल जाएग बैल अपॉंट क्या है सम की तरफ जाते question में दिया है एक great bit and pound का इंडिया में value है 75 rupees एक great bit and pound का इंडिया में value है इंडिया का रुपीज तो वालू है एक रुपी में दिया है कि इंडिया नहीं एक great bit and pound दिया हुआ तो foreign currency एक dollar का इंडिया में कितना है यह दिया है और रुपीज मेरे लिए क्या है home currency home मतलब variable currency जब foreign currency जब foreign currency का एक dollar का value दिया है तो मेरे लिए क्या बन जाएगा direct यहाँ पे foreign currency foreign currency is express in one unit therefore मेरे लिए यह क्या vote है direct vote है it is direct rate in India इसका indirect क्यों निगलेगा indirect निगलेगा 1 upon direct 1 upon direct value कितना 75 1 मतलब indirect यहाँ पे इंडिया के लिए तो कितना लिखा मैंने 100 इंडिया के लिए क्या जाएगा 1 नहीं 100 तो 100 divided by 75.31 करू तो 1.3278 grid bit and pound समझ मैं तो हमारा 100 क्या वहाँ कितना dollar है 1.32 dollars जाएगा शीख clear है सम समझा क्या है शबिस 2nd sum किदर जाएगा 1 USD का रुपीज दिया है बोलो क्या है किसके लिए direct किसके लिए indirect इंडिया के लिए direct इंडिया के लिए direct रुपीज में दिया होना एक बैलर का value foreign currency USD है इंडिया जब भी है यहां पे लिपीज is home currency USD is foreign currency and foreign currency एक बैलर का value दिया हो है it is expressed in one unit therefore it is direct for India इंडिया तो इसका indirect के लिए निगलेगा इंडिया आएगा 1 upon 38.30 1 मतलब 100 आएगा तोंकि 1 रुपी नहीं होता है कितना आ रहा है 0.20704 देख लागतर के तो 100 आएदर का USD में value कितना आ रहा है दो जब हमारा 100 रुपया वहां का दो दावडर के इस ठीक है clear हुआ next 1 रुपी Switzerland का 0.20 एक रुपया इंडिया का इंडिया का एक रुपया है तो इसका मतलब इंडिया बन गया है मेरे एक रुपय का वह भी उदर की बारे में बता रहा है तो मेरे लिए तो इंडिया लेकिन Switzerland के लिए क्या हो जाएगा तो यहां पे रुपीस is home currency and SWKER is foreign currency लेकिन home currency जो है एक में express किया गया है एक रुपय का वालिया तो यह क्या बन जाएगा indirect quote in India लेकिन वही जगे पे स्वीडन की बात पर हो Sweden दिया हो जाएगा Sweden दिया हो जाएगा क्यों क्योंकि Sweden के लिए Sweden के लिए और रुपीस क्या बन जाएगा foreign रिवस हो जाएगा न उदर तो स्वीडन के लिए क्या बन जाएगा इंडिया के लिए क्या है अपने को भी किसके लिए find करना दूस्ते बोला find identify the respective country तो डारेक्ट हिदर है स्वीडन में तो उसके लिए अपने क्या बनानेगा यहाँ पर स्वीडन home currency हम बनगे foreign currency it is indirect quote 1 upon 0.20 इसका उल्टा कर देगा 4.8 clear और स्वीडन के point of view से क्यों किया समझ में आया ना because direct quote जिसके लिए उसी का indirect निकलिया तो indirect quote 1 upon करखी करेंगे से understood पक्का समझा चलिए वन ग्रेट बिटन पाउंड का value तो ग्रेट बिटन पाउंड एक दिया मतलब वो foreign currency और dollar home currency dollar के दर US में चलता है यहां पे in US dollar उसके लिए home currency है और ग्रेट बिटन पाउंड उसका foreign currency है और उसके लिए foreign currency एक में express किया गया है तो US के लिए वो क्या है direct है जैसे इदर rupees के लिए था इदर US के लिए direct है तो it is direct in US इस time direct क्या आएगा 1 upon Great Britain 1.564 clear हुआ यह part अच्छे से बढ़ते next sum की तरफ देखते question दिया क्या आगया identify the country in which it is directly अब directly बता कॉंसे country के लिए direct हो देगे उपन USD and CAD का वैजी दिया है किस के लिए direct है अभी भी बता रहे है एक USD का value Canadian brother में दिया गया है foreign currency USD है कैनलदा के लिए विए बढ़ती भन जाएगा समझना आया तो यहाँ पर USD जो है in Canada USD Canadian dollar यहाँ पर USD और US उनके लिए क्या बन जाएगा foreign एक dollar का value दिया होगा foreign country के लिए वो क्या है वाई one एक्स्प्राइब बताव इदर कॉंसा country के लिए 1 euro USD USD के लिए डायरेक्ट है वेरी गुड यहाँ पर USD sorry अभी Canada लिए USD अमेरिका ही रहगा USD क्या है वाई एक foreign currency का value express in one minute दिया इसका मतलब वो क्या हो जाएगा मतलब US के लिए USD के लिए 1 USD New Zealand dollar New Zealand के लिए वो direct quote हो जाएगा वेरी गुड तो in New Zealand NSD will be your home currency USD will be the foreign currency और वो foreign currency को गंग में express किया तो it is a direct quote for New Zealand पहला part complete हो गया direct और indirect quote चलिए next अब बताएए Omani real और rupees का value दिया है इंडिया के लिए direct कैसे बोलो किसके लिए direct है Omani real के लिए एक Omani real का value दिया है Indian rupees में India इंडिया के लिए इंडिया के लिए इंडिया के लिए इंडिया के लिए इंडिया Omani real is foreign currency और एक Omani real का value दिया है था तो foreign currency वन यूट में express किया गया है तो इंडिया के लिए क्या बन गया direct quote for India समझा मैंस यह पाट समझो हागी कि चीज़े और simple हो जाएगा चलिए वन ग्रेट बिट अंड यूएजडी क्या यूएजडी डायरेक किसके लिए यूएज के लिए यूएज के लिए वन ग्रेट बिट बन डायरेक होड हो जाएगा वेरी गूड इव वैसे यूएजडी विल भी होब अग जीबीपी विल भी दीए एक उनिट पे वाट यूएज के लिए वतलब यूएज के लिए और कुछ है क्या नहीं इतना ही नहीं पते हें वूएज में तो उसरी निटे क्या सीखा राउ टवां टायक्ट लिए लिए बंक Bertaneा ऐसे समझ भी आते कैसे रहेगा पााच कॉच्च्च्च्च्चं效 पाँच पानगी विइक्रında लिए उधाम पाइज देखन लिए यह चीज़ इंपोर्टेंट है कि आपके आएफ के अंदर चीज़े बहुत सिंपल है प्राक्टिकल पाट सिंपल है तो यह तना क्लीर होगी अच्छे से चली तो आज यह तना ही करते हो फुली वीडियो पसंद आए तो प्रेंट्स लूप में शही करना चैनल को सब्सक्राइ झाल झाल